ज्ञान गंगा चैनल में आपका स्वागत है। दोस्तों, आज हम बताएंगे प्रदीप जी मिश्रा जी द्वारा बताया हुआ एक अचूक महा उपाय, और वो है baikunth chaturdashi के दिन भगवान शिव पर तुलसी चढ़ाने का फल क्या है। तो बने रहिए हमारे साथ। अगर हमारे चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें। शंकर भगवान को तुलसी नहीं चढ़ती, केवल एक baikunth chaturdashi के दिन चढ़ती है, वो भी रात्रि के समय पर 12 बजे से 4 बजे के बीच में। शंकर भगवान को तुलसी नहीं चढ़ती, पर पद्म पुराण कहती है शंकर भगवान के मंदिर के बाहर जो तुलसी का वृंद लगाया जाता है, शिव जी के मंदिर के बाहर जो तुलसी का पौधा लगा है या लगाया जाता है, उस तुलसी के पौधे में जितनी मंजरियां लगती हैं, उस मंजरियों में जितने दाने लगते हैं, उतने दाने गिन लिए जाएं और उतने समय का वैकुंठ का वास उस मनुष्य को प्राप्त हो जाता है मृत्यु के बाद। कितनी विचित्र बात है। शंकर को तुलसी नहीं चढ़ती, पर शंकर के दरवाजे के बाहर जो शिव के द्वार पर जो तुलसी का पौधा लगाया है या रोपित किया है, उस पौधे में जितनी मंजरियां लगी हैं, उन मंजरियों में जितने दाने लगे हैं, उनको गिना जाए, काउंट किया जाए, उसके बराबर उतने ही हजार वर्षों तक उस जीवात्मा को वैकुंठ का वास मिलता है।